Well, hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Mihir Thakur and welcome back to another video. तो सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि ये एक्चुअली में स्पाईवेयर पेगासस न्यूज़ में क्यों है, क्यों इतना ज़्यादा कंट्रोवर्शियल न्यूज़ में बना हुआ है। तो ये इसलिए है क्योंकि रिसेंटली इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा ये चीज़ कहा गया है कि अभी जो है इंडिया के अंदर में जर्नलिस्ट जो भी हैं और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जितने हैं उनके व्हाट्सएप के ऊपर में स्पाई किया जा रहा है और उनके व्हाट्सएप मैसेजिंग ऐप्स को जो है वो हैक करके उनके देखा जा रहा है, उनके ऊपर सर्वाइलेंस किया जा रहा है और इस सर्वेलेंस को जो है यही पेगासस स्पाईवेयर के थ्रू जो है वो किया जा रहा है और ये पेगासस स्पाईवेयर जो है वो इजराइल कंपनी के द्वारा बनाया गया है। तो इंडियन एक्सप्रेस का ये कहना है कि जर्नलिस्ट जो भी इंडिया के हैं और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं उनको इंडिया में अर्लियर इस ईयर में इस ईयर के स्टार्टिंग में जो है उनके व्हाट्सएप मैसेजिंग ऐप्स को जो है वो स्पाई किया जा रहा था पेगासस के थ्रू। और ये स्पाईवेयर क्या है? ये एक मालवेयर है जिसके थ्रू किसी भी इंसान का फ़ोन जो है या उसका स्मार्ट डिवाइस जो है उसको हैक किया जा सकता है। इवन यहाँ तक कि ये इतना खतरनाक है कि इसका पासवर्ड हो किसी का, voice calls, messaging, WhatsApp, contact, camera, ये सभी चीज़ें जो हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और जो एकदम सीरियस डेटा होते हैं उसको ये इजीली हैक कर सकता है और इजीली आपके डेटाज को चुरा सकता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक स्पाईवेयर है, मालवेयर है। तो आज के वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल्स में जानने वाले हैं कि ये पेगासस जो है एक्चुअली में किस तरीके का स्पाईवेयर है, ये किस तरीके से आपके फ़ोन के अंदर में इंसेक्ट किया जाता है, आपका फ़ोन किस तरीके से हैक किया जाता है, क्या प्रोसेस होता है इसके बीच का और किस किस तरीके से ये डेटा को मैनिपुलेट कर सकता है, आपके चुरा सकता है आपके डेटा को। और ये भी जानेंगे कि इससे रिलेटेड कितने सारे केसेस जो हैं वो आज तक दर्ज हो चुके हैं और स्पाईवेयर क्या होती है इसको भी हम लोग समझ लेंगे। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो को। So let's begin. तो अगर हम लोग आज के टॉपिक्स की बात करें कि हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो जिनमें से पहला टॉपिक होगा हम लोग समझेंगे कि what is spyware Pegasus, spyware Pegasus क्या है। फिर हम लोग जानेंगे कि कितने सारे कंप्लेंट्स इसके अगेंस्ट में दर्ज किए गए हैं और उसके बाद जानेंगे कि इससे रिलेटेड क्या-क्या कंसर्न है, क्या-क्या जो है इशूज़ हैं इससे रिलेटेड वो हो सकती है। और लास्ट में हम लोग जानेंगे कि जीरो क्लिक अटैक जो है वो क्या होता है, इस अटैक में किस तरीके से आपके डिवाइस को हैक किया जा सकता है। तो हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि what is spyware Pegasus. Spyware Pegasus क्या है? All the spywares, what the name suggests, that is they spy on the people through their phones. Spyware का मतलब क्या कि ऐसा कोई भी वेयर, जैसे कि हम लोग बात करते हैं फ़ोन के अंदर में काफ़ी सारे एप्लीकेशंस होते हैं तो हम उसको सॉफ्टवेयर कहते हैं। सेम ऐसे ही होता है मालवेयर, जो कि सिस्टम को, किसी भी डिवाइस को करप्ट करने का काम करती है। वैसे ही एक होता है स्पाईवेयर। स्पाईवेयर क्या करता है? स्पाई का मतलब होता है नज़र रखना। तो स्पाईवेयर मीन्स कि किसी भी डिवाइस पे, किसी भी आदमी के डिवाइस के थ्रू किसी के ऊपर नज़र रखा जा सके। तो वैसे ही एक पेगासस स्पाईवेयर है और इसका जो वर्क है ये कैसे करता है, ये सेंड करता है एक्सप्लॉइटेटिव लिंक। देखो एक तरह का लिंक ये है आपके फ़ोन के अंदर भेजेगा और जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे ये मालवेयर जो है आपके अंदर, आपके डिवाइस के अंदर जो है वो इंसर्ट कर देगा, कोड कर देगा और ये अलाउ कर देगा उस जो भी हैकर्स होगा उसको कि आपके फ़ोन के ऊपर वो सर्वेलेंस कर सके, आपके फ़ोन के ऊपर वो देख सके क्या कर रहे हो, आपका सारा एक्टिविटीज़ वो स्पाई कर सकेगा। एंड it develop by, देखो ये जो है इजरायली फर्म्स के द्वारा बनाया गया है, इसलिए इसका नाम इजरायली स्पाईवेयर कहा गया है, जिस पेगासस के नाम से, और इसको बनाया है एनएसओ ग्रुप की कंपनीज के द्वारा इसको बनाया गया है। अब हम लोग कंप्लेंट्स देखते हैं कि इसके अंदर में क्या-क्या कंप्लेंट्स जो है वो अभी तक दर्ज हुए हैं, कब कब हुए हैं, इसको हम लोग समझते हैं। देखो जो पहला कंप्लेन है स्पाईवेयर पेगासस के खिलाफ में जो है वो दर्ज हुआ था 2016 में, और ये दर्ज किया गया था अहमद मंसूर के द्वारा, जो कि ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे और ये थे यूएई के अंदर में, और इनको टारगेट किया गया था as an SMS link इनको एक भेजा गया था, उसके थ्रू जो है इनको टारगेट किया गया था। फिर उसके बाद 2018 में एक सिटीजन लैब्स के द्वारा ये शो किया गया कि पेगासस जो है उनके चीज़ों को, उनके जो है डिवाइस को जो है वो मतलब कि स्पाई कर रहा है by the zero day attack. अब देखो ये जीरो डे अटैक क्या है, इसको हम लोग बाद में भी समझेंगे, अभी आप ये समझो कि यहाँ पे इस इनके द्वारा जो सिटीजन्स लैब है उसके द्वारा भी ये चीज़ बताई गई थी। एंड ये कहा गया था कि इनके सिक्योरिटी के अंदर पेनिट्रेट किया गया है स्पाईवेयर को, यानी कि इसके सिक्योरिटी के अंदर जो है वो डाला गया स्पाईवेयर्स को, इनके फ़ोन्स को, वल्नरेबल सेक्शंस को टारगेट किया गया है, इंस्टॉल किया गया है पेगासस को without the knowledge of the users and permissions, बिना किसी नॉलेज uh, के और बिना किसी परमिशन के जो है वो पेगासस को इन लोगों के डिवाइसेस के अंदर जो है वो इंसर्ट किया गया है, इन्फेक्ट किया गया है। फिर 2018 में क्या हुआ कि मॉन्ट्रियल बेस्ड सऊदी एक्टिविस्ट जो थे एक ओमार अब्दुल अजीज़, ये केस किए थे एनएसओ ग्रुप के खिलाफ में कि ये कहे थे कि कोर्ट में कि इनका फ़ोन जो है वो भी पेगासस के थ्रू जो है वो हैक किया गया है। उसके बाद 2019 मई में जो है एक फाइनेंशियल टीम है वो रिपोर्ट करती है पेगासस को कि being use to exploit WhatsApp spy on potential target, कि इनके भी व्हाट्सएप को जो है वो टारगेट किया गया है, एक्सप्लॉइट किया गया है। एक फाइनेंशियल टीम के द्वारा भी 2019 में ये केस दर्ज की गई थी। अब देखो ये हम समझते हैं कि स्पाईवेयर पेगासस जो है इससे रिलेटेड क्या कंसर्न है, क्या जो है इश्यूज क्रिएट हो सकती हैं। तो देखो सिटीजन लैब्स जब केस किए थी तो उसके अकॉर्डिंग ये कहा गया था कि पेगासस सेंड बैक, देखो पेगासस जो है वो इतना पावरफुल, इतना खतरनाक है कि वो आपके प्राइवेट डेटा को हैक करके, चुरा करके वापस से भी आपको सेंड कर सकता है, इंक्लूडिंग आपके पासवर्ड को, कॉन्टैक्ट लिस्ट को, कैलेंडर इवेंट्स, आप कब कब कहाँ कहाँ किस किस डेट में क्या शेड्यूल किए हुए अपना, वो भी हैक हो सकता है। इवन यहाँ तक कि टेक्स्ट मैसेज, यहाँ तक कि लाइव वॉइस कॉल भी आपका टारगेट किया जा सकता है इस पेगासस स्पाईवेयर के थ्रू। और ये काफ़ी ज़्यादा मैसेजिंग, अब मोबाइल मैसेजिंग ऐप्स जो भी पॉपुलर मोबाइल मैसेजिंग ऐप्स होती है उसको हैक कर सकता है। जैसे मान लो कि आप व्हाट्सएप के थ्रू किसी को वॉइस कॉल कर रहे हो तो वो आपका हैक हो जाएगा इसके through. And target phone camera, देखो फ़ोन का जो कैमरा होता है, इवन कैमरा भी आपका हैक हो जाएगा इसके थ्रू, कि कैमरा आपका फ़ोन, मान लो आप फ़ोन कहीं पे रख दिए और उसके बाद क्या होगा कि आपके फ़ोन का कैमरा ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, लेकिन स्क्रीन पे आपको नहीं दिखेगा कि कैमरा आपका ऑन है। और ये चीज़ जो हैकर्स होगा वो आपके कैमरा के थ्रू आपके ऊपर नज़र रख सकता है।
और इवन आपका माइक्रोफोन भी ऑन हो जाएगा कि आप क्या बात कर रहे हो, कहाँ पे किससे मिल रहे हो, किसको देख रहे हो आप, इवन आपका सारा चीज़ जो है वो हैकर्स आपको देख सकता है, स्पाई कर सकता है एंड ये सारा चीज़ कैप्चर हो सकता है आपके फ़ोन के थ्रू। आपके आसपास अगल बगल देखो विसिनिटी लिखा हुआ है ना यहाँ पे, इसका मतलब आसपास आपके अगल बगल जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो आपके फ़ोन के थ्रू जो है वो हैकर्स उस पर स्पाई कर सकता है और जो है अपना सर्वेलेंस आपके ऊपर बनाए रख सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक जो है ये स्पाईवेयर है, मतलब कि इतना ज़्यादा खतरनाक है कि आपके फ़ोन में कितने भी पावरफुल क्यों ना आप एंटीवायरस लगाए हुए हो, ये उसको ईजिली क्रैक करके आपके फ़ोन के वल्नरेबल सेक्शन को टारगेट करके आपके डेटा के अंदर में, आपके सिक्योरिटी के अंदर में पेनिट्रेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है। And the malware can also access email. देखो ये ईमेल जो है आपको एक ईमेल्स के थ्रू एक्सेस कर सकता है, SMS locations, tracing network details, device settings and browsing history data. जितना चीज़ है सारा चीज़ आपके थ्रू जो जो चीज़ किया गया, ईमेल किया गया हो, किसी को मैसेज किया गया हो, आ, कहीं आपका लोकेशन हो या फिर नेटवर्क आपका क्या डिटेल्स नेटवर्क का है, डिवाइस में आप किस तरीके से सेटिंग करके रखे हुए हो, आपने क्या क्या हिस्ट्री में ब्राउज़ किया है, क्या क्या गूगल्स पे चेक किया है, सर्च किया है, वो सारे चीज़ें जो है वो उसके पास चला जाएगा, हैकर्स उसको देख सकता है। अब हम लोग बात करते हैं कि पेगासस की क्या क्या की फीचर्स है। की फीचर्स की अगर बात करते हैं तो they are capable to access your password protected device. जो पासवर्ड के थ्रू प्रोटेक्टेड डिवाइस है उसको भी ये एक्सेस कर सकता है। Being total transparent to the target, मतलब कि आपके और हैकर्स के बीच में कुछ भी जो है वो छिपेगा नहीं, टोटल ट्रांसपेरेंटली आपका हैकर्स जो है सारा चीज़ देख सकता है। Leaving no trace on the device, यहाँ तक कि आपके डिवाइस में किसी भी तरह का ट्रेस नहीं छोड़ेगा, सबूत नहीं छोड़ेगा। कंज्यूमिंग मिनिमल बैटरी, देखो बहुत ही कम मिनिमल बैटरी आपका यूज़ होगा, क्योंकि आपके फ़ोन के अंदर में मान के चलो कि अगर ये पेगासस मालवेयर इंसर्ट कर दिया गया हो, ये स्पाईवेयर इंसर्ट कर दिया गया हो, तो ऐसा भी नहीं है कि आपका बैटरी काफ़ी ज़्यादा लेगा, आपका मेमोरी भी बहुत कम लेगा और डेटा भी बहुत कम खाएगा। तो जिस कारण से आपको बिल्कुल भी सस्पिशन ना हो कि आपके फ़ोन में कोई भी जो है एलियन एलिमेंट जो है वो इंजेक्ट कर दिया गया है या फिर कोई भी स्पाईवेयर आपके फ़ोन में है। और ये सेल्फ डिस्ट्रक्ट होने का भी मैकेनिज्म इसके अंदर है। मान लो कि अगर कोई रिस्क इसको लगेगा, किसी भी तरह का एक्सपोजर का रिस्क होगा, तो ये ऑटोमेटिकली डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन से गायब हो जाएगा। And ability to retrieve any file for the deeper analysis, किसी भी फाइल को ये वापस से जो है वो ला सकता है। अगर मान के चलो कोई भी फाइल्स अगर करप्ट हो गई हो तो उसको ये वापस से डीप एनालिसिस के लिए रिकवर कर सकता है। ओके, यहाँ तक क्लियर होगा आपका आई होप। अब हम लोग जानेंगे कि how do zero click attack work. अब देखो जीरो क्लिक अटैक किस तरीके से वर्क करता है ये हम लोग समझते हैं। तो zero click attack help spyware like Pegasus gain control over the device without human interaction और ह्यूमन एरर्स। देखो आपके अंदर, आपके डिवाइसेस के अंदर ये अगर स्पाईवेयर इन्फेक्ट किया जा रहा है तो बिना आपके इंटरेक्शंस के और बिना आपके नॉलेज के जो है ये इसके अंदर इंजेक्ट कर देगा। इसको ही जीरो क्लिक अटैक कहते हैं कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके अंदर डिवाइस के अंदर जो है ये चीज़ स्पाईवेयर इंस्टॉल कर दी जाएगी। And most of these cases exploit software. देखो सॉफ्टवेयर को काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट करने के लिए होता है, which receive data even before it determines whether it what is the coming in trustworthy और not, like an email client. अब देखो आपके डिवाइस के अंदर में ये बहुत ही ज़्यादा केयरफुली रहेगा और इसको क्या पता रहेगा सारा चीज़ कि आपके पास क्या क्या ईमेल्स आ रही है, कौन कौन ईमेल्स आपके लिए ट्रस्टवर्दी है, कौन कौन आपके क्लाइंट की है, जो आपके लिए यूज़फुल होगी, जो उसके लिए यूज़फुल होगी, वो इसको जो है वो वहाँ पे डिटरमाइन कर सकता है, इसको वहाँ से वो ले सकता है। And the vulnerability allow remote code executions. देखो रिमोट कोड एग्जीक्यूशंस के थ्रू इसके पास ये कैपेबिलिटीज़ है कि अटैकर्स को इनेबल कर देगा कि आपके डिवाइस के अंदर जिस भी तरीके का ईमेल है उसको वो भेजेगा, आपका अटैकर्स आपके फ़ोन में अटैकर्स जो है वो एक ईमेल भेजेगा और वो ईमेल्स के थ्रू जो है स्पाईवेयर इसके अंदर आपको वो इंस्टॉल कर देगा और जो कि बहुत ही कम मेमोरी जो है वो कंज्यूम करेगी। और the zero click attack are hard to, और ये काफ़ी ज़्यादा हार्डली डिटेक्ट किया जा सकता है, जल्दी पता नहीं लगता इसके बारे में। और इसका जो नेचर है वो काफ़ी ज़्यादा प्रिवेंट, देखो इसको प्रिवेंट भी करना बहुत मुश्किल है, इससे बचना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो काफ़ी ज़्यादा डेंजरस स्पाईवेयर है स्पाईवेयर पेगासस। इससे रिलेटेड न्यूज़ आ रही थी। आई होप इससे रिलेटेड जो भी एस्पेक्ट्स है मैंने कवर कर लिए हैं। अगर कोई क्वेश्चन आपके माइंड में है या कोई क्वेरीज आपके माइंड में, आप डेफिनेटली मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। I will definitely try to solve your queries. और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना, जितना हो सके उतना शेयर करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं रेगुलर लेकर के आता रहता हूँ जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए और नॉलेज के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्पफुल हो सकती है। So see you in the next one, goodbye, take care, Mihir Thakur signing off.